फटाक तीस सेकंड में खबरें डाउनलोड कीजिए Tak App.
Congress के अंदर मुझे बहुत सम्मान मिला, लेकिन परिस्थितियां राजनीतिक ऐसी हो गई उत्तर प्रदेश के अंदर कि मुझे उत्तर प्रदेश की इस लड़ाई के अंदर Samajwadi Party के साथ खड़ा होना पड़ेगा। दुर्भाग्यवश मेरा काम नहीं हो सका ये और मेरी चाहत पूरी नहीं हो सकी। अब लड़ाई चूंकि सीधे सपा और भाजपा के बीच में है तो फैसला तो हमें लेना ही था। हार करके जीत कौन रहा था, मेरे हारने से जीत कौन रहा था, सवाल ये महत्वपूर्ण है।
आखिरकार इमरान मसूद साहब ने वो घोषणा कर दी जिसका इंतजार था। क्या ये बहुत दिनों से खिचड़ी पक रही थी?
नहीं, खिचड़ी कोई नहीं पक रही थी, मैं प्रयास में था। मैंने ईमानदारी के साथ ये बोला था कि सब लोग मिलकर के लड़ें तभी ये संभव होगा। दुर्भाग्यवश मेरा काम नहीं हो सका ये और मेरी चाहत पूरी नहीं हो सकी। अब लड़ाई चूंकि सीधे सपा और भाजपा के बीच में है तो फैसला तो हमें लेना ही था।
लेकिन बहुत दिनों तक आप कहते रहे क्या कि सपा के साथ congress मिलकर के लड़े। क्या अपने प्लेटफॉर्म पर, congress के प्लेटफॉर्म पर ये बातें आपने रखी और रखी तो क्या कुछ आपको रिस्पांस मिला?
देखिए, अब उन चीज़ों का कोई महत्व नहीं रहा है, जो कोई हुआ ही नहीं, बात हो नहीं पाई तो उन चीज़ों का कोई महत्व नहीं रहा है। बस मैं इतना कहूँगा कि प्रियंका जी ने बहुत मुझे सम्मान दिया, प्रियंका जी ने बहुत मुझे काम करने का मौका दिया, राहुल जी ने मुझे काम करने का और सम्मान दिया और मैं उनका ऋणी हूँ। और congress के अंदर मुझे बहुत सम्मान मिला, लेकिन परिस्थितियां राजनीतिक ऐसी हो गई उत्तर प्रदेश के अंदर कि मुझे उत्तर प्रदेश की इस लड़ाई के अंदर Samajwadi Party के साथ खड़ा होना पड़ेगा।
जरा परिस्थितियों को समझाएंगे, क्योंकि आपने जो मुझे है कि कई सारे जो मुस्लिम पढ़े लिखे लोग हैं, बुद्धिजीवी हैं, उनसे भी आपने संपर्क साधा है।
नहीं, मैंने किसी मुस्लिम बुद्धिजीवी से संपर्क नहीं साधा, ना मैं हिंदू और मुसलमान की बात करता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ किसान की, मैं बात कर रहा हूँ नौजवान की, मैं बात कर रहा हूँ महिला सुरक्षा की, मैं बात कर रहा हूँ नौजवान की बेरोजगारी की, मैं बात कर रहा हूँ व्यापारी के बर्बादी की।
पोलराइजेशन लेकिन इशू तो होगा ना इस बार।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई मतलब नहीं किसी बात का, किस बात का पोलराइजेशन होगा। और हम लोग बात कर रहे हैं पूरे हम लोग देश के लिए बात कर रहे हैं, प्रदेश के विकास के लिए बात कर रहे हैं।
लेकिन इमरान मसूद का जब नाम आता है ना तो वो बोटी बोटी वाला बयान तो आ ही जाता है, तो लोग कहते हैं कि इमरान मसूद का मतलब है ध्रुवीकरण।
देखिए, ये आपका आपका क्रिएटेड क्रिएट किया हुआ है, ये मीडिया का क्रिएटेड है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। मैं बार बार इस बारे में बोल चुका हूँ, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इमरान मसूद के लिए आप देख लीजिए कि यहाँ पर हजारों की तादाद में लोग आए और उसके अंदर कितनी तादाद मेरे गैर मुस्लिम भाइयों की है, बराबर से ज्यादा हिस्सेदारी गैर मुस्लिम भाइयों की है।
क्यों ये लग रहा था कि मुश्किल है congress में रह करके जीतना?
देखिए, हालात जिस और इशारा कर रहे थे मैं वही बोल रहा था, केवल जिस और इशारा हालात कर रहे थे मैं वही बोल रहा था।
नहीं, मुश्किल कुछ तो आपने हिसाब लगाया होगा ना, कुछ तो गणित होगा, सियासी गणित।
नहीं, मुश्किल था, लग, ऐसा नहीं है, और आपको भी और मुझे भी पता है, सब दिखाई दे रहा है, इसीलिए मैंने फैसला लिया।
क्या जो पिछली बार आपको क्यों हार मिली थी उसका एक कहीं ना कहीं मन पे असर था क्या कि फिर उसी तरीके की हार हो सकती है?
देखिए, हार करके जीत कौन रहा था, मेरे हारने से जीत कौन रहा था, सवाल ये महत्वपूर्ण है।
तो अब लगता है कि अब जीत का समीकरण बन गया।
निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार बनेगी और अखिलेश जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
तो अखिलेश जी से क्या समय ले लिया आपने?
अब मैं लूंगा ना समय, अभी आज मैंने इजाजत ले ली अपने परिवार से, मेरे परिवार ने इजाजत दे दी, अब मिलने का समय लूंगा।
तो कॉन्फिडेंट अब
हंड्रेड परसेंट।
कहीं ये तो तमगा नहीं लग जाएगा कि कभी इधर कभी उधर?
नहीं, इधर उधर का कोई तमगा मेरे ऊपर लगाने का कोई मतलब ही नहीं है ना। मेरा इधर उधर से कोई रिश्ता रहता है बहुत ज्यादा। मैं तो बहुत सीधी सीधी सच्ची बात करता हूँ। मैंने congress के अंदर रहा तो मैंने बहुत ईमानदारी के साथ congress के लिए काम किया, मुझे मेरे नेताओं ने बहुत सम्मान दिया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, एहसानमंद हूँ और जिंदगी भर रहूंगा।
तो फिर कभी घर वापसी होगी आज के बाद, अगर संभावनाएं बनी हुई है, मतलब आप संभावना खत्म नहीं करना चाहते?
नहीं, कोई संभावना की बात नहीं है। देखिए, लड़ाई बहुत साफ है, लड़ाई जिस ताकतों के साथ है, लड़ाई जिस विचारधारा के साथ है, हम उस विचारधारा का समर्थन नहीं करते। हम जिस विचारधारा का समर्थन करते हैं उस विचारधारा के साथ है।
इतनी देर क्यों,
नहीं, देर और सवेर की बात ही नहीं है, देर और सवेर की बात नहीं है। congress की और Samajwadi Party की विचारधारा के अंतर अंतर कहाँ है? हम गांधीवादी लोग हैं, लोहियावादी लोग हैं, वो सब लोग हैं, उसमें कौन अंतर कहाँ है?
फिर मिले क्यों नहीं?
देखिए, राजनीतिक परिस्थितियां अलग अलग समय पर अलग अलग होती हैं। अभी इस वक्त की परिस्थिति है उत्तर प्रदेश के अंदर अखिलेश जी के अलावा कोई विकल्प नहीं है।
चलिए, तो थोड़े न सिर्फ पार्टी बदली है, लहजा भी बदला है, बातचीत का तरीका भी बदला है। कह रहे हैं कि congress ने उन्हें सम्मान दिया, लेकिन विकल्प अभी Samajwadi Party के अलावा कुछ नहीं था और इसीलिए मजबूरी में ही सही Samajwadi Party की तरफ जाना उनके लिए जरूरी बन गया था। कैमरामैन प्रदीप गुप्ता के साथ कुमार कुणाल, Saharanpur.